मेरे YouTube channel tastewithmamta से मैं Mamta Sharma देवभूमि Uttarakhand से आपका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक इंस्टेंट सांभर बनाने की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसके लिए आपको कहीं कोई किसी सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बिना सब्ज़ी के भी आप बहुत आसानी से, बहुत आराम से घर पे बिना टेंशन, बिना झंझट के सांभर रेडी कर सकते हैं। तो आइए चलिए देखते हैं उसे कैसे बनाया जाता है। चलिए। तो गाइस, ये जल्दी से तैयार हो जाने वाला सांभर जो बिना सब्जियों के बनेगा, तो, तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी दाल ली है। ये 200 ग्राम करीब दाल है, अरहर की दाल ली है मैंने यहाँ पे। ये आप देख पा रहे होंगे कि ये मैंने बहुत अच्छे से वॉश करके रखी हुई है। और अब हम यहाँ पे एक प्रेशर कुकर लेंगे और उसमें ये दाल को शिफ्ट कर देंगे। ये दाल मैंने कुकर में डाल दी है, ये देखिए। और अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। मैंने एक कटोरी दाल ली है तो मैं इसमें दो से ढाई कटोरी करीब इसमें पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा मसाले मिला लेंगे। ये आधी चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर मिलाया है, वन फोर टीस्पून करीब मैंने मिर्ची पाउडर डाला है, एक चम्मच धनिया पाउडर और ये डेढ़ चम्मच करीब नमक डाला है। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। तो बस अभी यही डालेंगे इसमें, बहुत कुछ नहीं डालना है। तो थोड़ा सा मैं इसमें ऑयल ऐड करूँगी। तो ये एक चम्मच करीब मैंने इसमें ऑयल भी डाल दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको चार विसिल लगाएँगे, ठीक है। तो चार विसिल आने तक इसको हम पकाएँगे। चलिए, तो कुकर मैंने गैस में रख दिया है और अब गैस ऑन करके हम इसमें चार विसिल आने तक का वेट करेंगे और फिर उसके बाद आपको दिखाएँगे। चलिए, तो गाइस, जब तक वहाँ पे गैस में स्टीम निकल रही है तो तब तक हमने क्या किया है, यहाँ पे एक छोटा सा टुकड़ा इमली का मैंने लिया है, आप देख सकते हैं। तो वो मैंने अभी पंद्रह बीस मिनट के लिए भिगो के रख दिया था। तो अभी ये देखिए हम क्या करेंगे, इस ये बिना बीज वाली इमली है, तो आप कोई सी भी इमली इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो अभी मैं क्या करूँगी, इसका सारा गूदा निकाल के इसका पानी और गूदा दोनों अलग-अलग कर दूँगी। तो ये ज़रूर आप, अ, इस्तेमाल कीजिए सांभर में, जो बहुत बढ़िया जो अच्छा सा, बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है ना, बहुत टेस्टी वाला, तो वो इस इमली से ही आता है। तो बिना इमली के सांभर उतना बढ़िया नहीं बनता जितना आप सोच रहे होंगे। तो इमली डालेंगे तो बहुत ही बढ़िया बनेगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो अब मैं आपको इसको दोनों को अलग-अलग करके दिखाती हूँ। उसमें मैं गूदा अलग और इसका, अ, पानी अलग निकाल के दिखाती हूँ। चलिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने यहाँ पे इसका पानी इमली का अलग कर दिया है और ये गूदा बिल्कुल अलग कर दिया है। तो ये गूदा भी आप फेंकिएगा नहीं, आप इससे पीतल के बर्तन मांज सकते हैं। इसमें थोड़ा सा नमक मिलाइए, थोड़ा सा डिटर्जेंट मिलाइए और आप थोड़ा मतलब जो पीतल के तांबे के बर्तन हैं उनको मांजिए, बिल्कुल न्यू हो जाएँगे, बिल्कुल न्यू। तो आप इसका भी वेस्ट मत कीजिए, मैं नहीं करती हूँ। इससे भगवान जी के बर्तन आप साफ़ कर सकते हैं और कोई भी पीतल तांबे के बर्तनों को चमका सकते हैं, चांदी के बर्तनों को। तो ये मैंने यहाँ पे इसका इमली का पानी बिल्कुल तैयार कर दिया है और कुकर से मेरी स्टीम भी निकल चुकी है। तो चलिए अब आगे के प्रोसीजर में। तो गाइज़ इसकी स्टीम निकल चुकी है, ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ इसमें ये दाल बिल्कुल गल चुकी है। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये बिल्कुल अच्छे से दाल जैसे हम अरहर की दाल को पकाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही आपने इसको बनाना है। सबसे बड़ी बात है, इस सांभर को बनाने में कोई आपको सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं है, किसी भी झंझट की ज़रूरत नहीं है, बिना झंझट बिना सब्जियों के बहुत ही टेस्टी। आगे से आप जब इस रेसिपी से एक बार बनाएँगे ना तो दोबारा से सब्जियाँ भी डालना भूल जाएँगे, क्योंकि बच्चे कई बार नहीं पसंद करते हैं। तो अगर बच्चे सब्जियाँ खाने में आनाकानी करते हैं, वो करते हैं ना, तो आप इस तरह से सांभर बनाइए, बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो मैंने, मैं भी पहले सब्जियों वाला ही बनाती थी, लेकिन जब से मैं ये वाला बनाने लगी हूँ तो फिर बच्चे क्या बड़े क्या घर में सब यही वाला पसंद करते हैं। तो मैं बीच बीच में कभी कभी बनाती हूँ वो वाला, लेकिन जनरली यही बनाती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो ये देखिए दाल बिल्कुल गल के तैयार हो चुकी है और इधर मैंने गैस में कढ़ाई रखी हुई है। तो अब हम इसमें तड़का लगाते हैं। तो फ्रेंड्स तड़का लगाने के लिए मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे मैंने ये दो स्ट्रिप कड़ी लिप्स की ली हैं और ये पाँच छः लाल सूखी मिर्चें ली हुई हैं। यहाँ पे मैंने काली राई का इस्तेमाल किया है और ये एक चम्मच करीब है। यहाँ पे एक मैंने मीडियम साइज़ का प्याज कट करके रखा हुआ है। इसी तरह से लच्छे वाला जो लंबा लंबा सा होता है वो मैंने इसमें कट करके रखा है। और ये दो टेबल स्पून भर के यहाँ पे मैंने सांभर मसाला इस्तेमाल किया है। तो आपको जिस ब्रांड का पसंद हो तो आप अपनी पसंद से इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको आगे दिखाते हैं आपको। तो ये गैस में मैंने कढ़ाई रख दी है और अब हम गैस ऑन करेंगे और कढ़ाई को गर्म करेंगे गैस। तो गाइस ये कढ़ाई बिल्कुल गर्म हो चुकी है। अब मैं इसमें ऑयल डालूंगी। दो सर्विंग स्पून करीब मैंने इसमें ऑयल डाला है। तो फ्रेंड्स ऑयल बिल्कुल गर्म हो चुका है। तो अभी हम इसमें क्या करेंगे, तो अभी हम इसमें ये राई डाल देंगे। राई के साथ साथ ही मैं यहाँ पे ये मिर्चियाँ डाल दूँगी।
और इसके बाद ये प्याज और कड़ी पत्ता एक साथ डाल दूँगी। और अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ सौटे करना है, ताकि जब हम सांभर पीते हैं ना, चावल के साथ खाए चाहे डोसे इडली किसी के साथ भी, तो बीच में जो प्याज वो हल्का सा कचकच सा क्रंची सा आता है ना, तो बहुत ही ज़्यादा यमी होता है वो। तो बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है, सिर्फ हल्का सा इसको ट्रांसपेरेंट करना है, ठीक है। और करी लीव्स आप पहले मत डालिएगा, वरना ये जल के बिल्कुल एकदम श्रिंक सी हो जाती हैं और बिल्कुल टेस्टलेस सी हो जाती हैं। इसमें ये करी लीव्स का प्रॉपर टेस्ट आएगा अगर आप प्याज के बाद डालेंगे तो, ठीक है। या साथ साथ डाल दीजिए या उसके बाद डाल दीजिए। तो ये बिल्कुल बनके यहाँ पे तैयार हो चुका है इसका तड़का, ठीक है ना। तो अभी हमने क्या करना है इसको, तो अभी हम क्या करेंगे, इसको हटा देंगे और इसकी जगह पे ये कुकर रख देंगे दाल वाला, ठीक है। और अब हम इसमें इसको डाल देंगे, ये सारा जितना कुछ है तड़का हमने तैयार किया है ना, ये सब डाल देंगे। तो इसमें कोई झंझट नहीं है, बिल्कुल दाल नॉर्मल दाल की तरह बनाइए, बस स्पेशल दो चीज़ें डालकर आप इसे सांभर बना सकते हैं। और कभी क्या होता है, घर में अगर दाल बच गई हो तो आप इस तरह से उसका सांभर बना सकते हैं, उसको एक नया लुक दे सकते हैं। तो ये देखिए, ये दाल भी मैंने घोट ली है इसमें, और मैं अब क्या करूँगी, धीरे-धीरे ये इमली का पानी पूरा ऐड कर दूँगी। और सांभर है तो थोड़ा पतला ही बनता है, बहुत गाढ़ा अच्छा नहीं लगता है। तो ये देखिए, मैंने ये सारा इमली का पानी इसमें ऐड कर दिया है। और इसी के साथ ही मैं यहाँ पे ये सांभर मसाला भी ऐड कर दूँगी, ठीक है। सारा डाल दिया है मैंने। और अब हम इसे खूब अच्छे से, खूब इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे, बढ़िया से, इतनी बढ़िया से इसमें अब खुशबू आने लग जाएगी ना जैसे जैसे ये उबाल आएगा। तो सांभर मसाला डालने में कंजूसी बिल्कुल ना करें। तो मैंने अपनी ज़रूरत के अनुसार इसमें दो चम्मच डाला है, और आप अगर ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो थोड़ा ज़्यादा डालिएगा। इमली का रस डालने से, इमली का जो पानी डालते हैं उससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो ये देखिए, ये आपका दो तरह से मैंने समझा दिया आपको कि एक तो अगर आप सांभर बनाएं बिना सब्जी का तो इस तरह से बना सकते हैं, और कभी अगर आपके घर में दाल वगैरह बच जाए तो भी आप उसको ऐसे रिफ्राई करके इसका सांभर तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए, अभी मैं इसको थोड़ा और पतला करूँगी, ठीक है, क्योंकि दाल है ना ये जब ठंडी हो जाती है तो फिर जमने लग जाती है, तो इसलिए इसको थोड़ा पतला ही रखेंगे हम। और मैं इसको आज चावल के साथ बना रही हूँ, तो चावल के साथ थोड़ा पतला ही अच्छा लगेगा ये। ये देखिए, अब इसको हम अच्छे से उबाल आने देते हैं। तो फ्रेंड्स, ये सांभर बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये देखिए कितना बढ़िया सा इसमें कलर आया है, कितनी बढ़िया इसमें से खुशबू आ रही है कि क्या कहने। और अब हम इसको, इसमें हम थोड़ा सा धनिया डालेंगे।
ये देखिए, इसका कलर देखिए कितना बढ़िया आया है। और ये जो ऊपर से लाल मिर्ची वगैरह दिख रही है ना, इतनी सुंदर लग रही है कि बस क्या कहने। तो अब हम इसको सर्व करते हैं, चलिए। तो गाइज़ ये देखिए, ये सांभर बनके बिल्कुल रेडी है और लुक वाइज आप देख सकते हैं, इसमें कहीं पर भी सब्ज़ी की कोई कमी नहीं महसूस हो रही है। इसमें जो प्याज के लच्छे बीच बीच में दिखाई दे रहे हैं और ये करी पत्ता है और मिर्ची है, ये सब कुछ बीच बीच में दिखाई दे रहा है ना, इतना यमी और डिलीशियस लग रहा है ना ये, बिल्कुल क्या कहने। आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई कीजिए। मैं बिल्कुल कह सकती हूँ कि अगली बार से आप बिल्कुल इसी तरह से इसको बनाना पसंद करेंगे। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल पे जाके उसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी ये सांभर की रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं अगली नेक्स्ट।